Hello guys, I welcome all of you to the our YouTube channel Gyan with Sachin. तो दोस्तों आज की सेशन में बात करेंगे उत्तर प्रदेश पॉलिटेक्निक के जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो अभी हाल में ही अपना एडमिशन कराए हुए हैं उनके बारे में बात करेंगे कि वो कौन-कौन से स्टूडेंट्स हैं जिनको इस बार स्कॉलरशिप नहीं मिलने वाली है। तो ध्यान से पूरी वीडियो को देखिएगा, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। और कुछ ऐसे प्रोसेस बता दूंगा कि जिन, जिन स्टूडेंट्स को स्कॉलरशिप नहीं प्रोवाइड होने वाली है इस बार, शायद उनकी स्कॉलरशिप आ जाए। तो वीडियो के अंत तक आप एंजॉय करिए, ठीक है। तो मेरा नाम है sachin kumar upadhyay और आप देख रहे हैं Gyan with sachin का ये यूट्यूब चैनल। आपको यूपी पॉलिटेक्निक से रिलेटेड सारी अपडेट्स इस चैनल पर मिलती रहेंगी, चाहे वो सेमेस्टर एग्जाम हो, चाहे यूपी पॉलिटेक्निक की काउंसलिंग हो, चाहे आपके सेमेस्टर एग्जामिनेशन polytechnicadmission से रिलेटेड कोई क्यूरीज हो। तो चलिए अपनी इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। चैनल पर पहली बार विजिट करा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो। तो देखो स्टूडेंट्स, अभी अभी आप फर्स्ट सेमेस्टर में अपना एडमिशन कराए हैं, ठीक है। और इसके साथ साथ ही आपको पता होगा कि आपका कुछ लोगों का भी एडमिशन हुआ भी नहीं है और कुछ लोगों का हो चुका है जो कि अभी पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है। तो देखो आप पढ़ाई कर रहे हैं, अभी आपके कॉलेज में अनाउंसमेंट नहीं हुआ होगा कि आप अपना स्कॉलरशिप का फॉर्म भरो। मैंने पिछली वीडियो में बताया है कि आपका जो स्कॉलरशिप का फॉर्म है वो अप्लाई किया जाना शुरू हो चुका है। यहाँ पर रजिस्ट्रेशन, फ्रेश लॉगिन और रिन्यूअल लॉगिन का ऑप्शन आ रहा है। अब इन तीनों ऑप्शन के बारे में भी डिटेल में बता दिया था कि रजिस्ट्रेशन आप सभी का होगा जो पॉलिटेक्निक के फर्स्ट ईयर में एंट्री लिए हुए हैं, और रजिस्ट्रेशन होने के बाद फ्रेश लॉगिन उनका होगा। हम लोगों का ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन हो चुका है तो रिन्यूअल सिर्फ होगा और हमारी स्कॉलरशिप आ जाएगी, क्योंकि मुझे फर्स्ट ईयर में स्कॉलरशिप प्रोवाइड की जा चुकी है। अब दो मेजर क्यूरीज हैं, उनको पहले सॉल्व कर दूं तब बता दूं कि किनको स्कॉलरशिप नहीं मिलेगी। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने अपना डायरेक्ट एडमिशन लिया है किसी पॉलिटेक्निक के प्राइवेट कॉलेज में, ठीक है। तो उनके दिमाग में ये चल रहा है कि उन्हें स्कॉलरशिप मिलेगी या नहीं। तो उन्हें बता दूं कि उनके सारे documents और आपके कॉलेज के ऊपर डिपेंडेंसी होती है कि आपको स्कॉलरशिप मिलेगी या नहीं। लेकिन 95% केसेस में क्या होता है कि आपको स्कॉलरशिप दी जाती है, ठीक है। इतनी बात क्लियर हो गई कि नहीं, कि मतलब आपको अगर सब कुछ सही आपने करा है तो आपको स्कॉलरशिप मिलेगी। अब बात करें क्या गवर्नमेंट कॉलेज वालों की 100% स्कॉलरशिप आ जाती है? जी हाँ दोस्तों, जितने भी गवर्नमेंट स्टूडेंट्स होते हैं उनकी 100% नहीं 99% तो स्कॉलरशिप आ ही जाती है। वो 1% लेजी स्टूडेंट्स होते हैं जो अपना डेट ही भूल जाते हैं या ऑनलाइन करते ही नहीं, और उसके साथ साथ ही बहुत सारे ऐसे लेजी होते हैं जो कुछ कॉमन मिस्टेक करते हैं। वो मिस्टेक के बारे में वीडियो के अंत तक मैं बताऊंगा, जिसकी वजह से उनकी स्कॉलरशिप रुक जाती है। तो चलिए अब बात करते हैं कि वैसे कौन-कौन से स्टूडेंट्स हैं जिनको इस बार स्कॉलरशिप नहीं मिलेगी। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, जो बिहार के कैंडिडेट्स हैं और यूपी में अपना एडमिशन कराए हैं किसी भी प्राइवेट, गवर्नमेंट, एडेड किसी भी कॉलेज में, उनको स्कॉलरशिप प्रोवाइड नहीं की जाती है, बिकॉज उनका जो डोमिसाइल होना चाहिए वह यूपी का होना चाहिए। तो पहली बात क्लियर हो गई कि बिहार के कैंडिडेट्स को आपको स्कॉलरशिप नहीं दी जाएगी। तो जितने बिहार वाले हैं भाई साहब, सब अपना ध्यान से सुन लीजिएगा कि आपको स्कॉलरशिप यहाँ से नहीं दी जाएगी, ठीक है, क्योंकि ये किसका है इलाका, ये है इलाका योगी जी का, ठीक है। तो यहाँ आपको स्कॉलरशिप यूपी डोमिसाइल के ऊपर ही मिलती है, तो ऐसा योगी का प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, बात समझ गए होंगे। दूसरे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनको स्कॉलरशिप नहीं मिलती, वो ये होते हैं कि एलेवेंथ में अपना स्कॉलरशिप का फॉर्म उन्होंने फिल कर दिया है, ठीक है, एलेवेंथ में अपना स्कॉलरशिप का फॉर्म फिल कर दिया है तो उन्हें अब स्कॉलरशिप नहीं मिलेगी। बीए में अपना स्कॉलरशिप का फॉर्म फिल कर दिया है, बीएससी में अपना स्कॉलरशिप का फॉर्म फिल कर दिया है तो उन्हें क्या होगा, स्कॉलरशिप नहीं मिलेगा, ठीक है। इतनी बात क्लियर हो गई कि नहीं? आप कौन-कौन सी कॉमन मिस्टेक हैं जो स्टूडेंट्स करते हैं और उनको स्कॉलरशिप नहीं मिलती, ठीक। पहला नंबर तो आपके सारे documents एक्यूरेट होने चाहिए और उनमें किसी तरीके का मिस्टेक नहीं होना चाहिए, चाहे वो आधार कार्ड से रिलेटेड हो, चाहे आपके बैंक पासबुक से रिलेटेड हो, चाहे वो मार्कशीट से, टीसी से, आपके जो आपने डीडी वगैरह फिल करा है, आपका जो काउंसलिंग कराया है, किसी तरीके का कोई मिस्टेक नहीं होना चाहिए, ठीक। दूसरा नंबर कि जब आप स्कॉलरशिप का फॉर्म भरिए तो उसमें बहुत ही सावधानी से फॉर्म भरेंगे, बहुत ही सोच समझ करके, तब आपकी दिक्कत होती है। पहला नंबर तो आपके documents में ही मिस्टेक, दूसरा नंबर डॉक्यूमेंट मिस्टेक लेकिन जल्दी जल्दी में फॉर्म में मिस्टेक, तीसरा मिस्टेक और चौथा मिस्टेक बहुत बड़ा मिस्टेक होता है जिसे आप समझ लोगे तो शायद आपकी स्कॉलरशिप आ ही जाए इस बार। तो दोस्तों सबसे बड़ा मिस्टेक ये होता है कि बच्चे अपने आधार कार्ड को अपने मोबाइल नंबर से लिंक नहीं कराए होते हैं, जिनसे उनकी ओटीपी नहीं आती है, ठीक है। तो ओटीपी का मैटर बहुत ख़तरनाक चल रहा है। अगर आप अपना आधार कार्ड अपने मोबाइल से नहीं लिंक करवाए हैं तो अभी के अभी लिंक करवा लीजिए, ठीक है। और दूसरा नंबर, अपना बैंक पासबुक अपने आधार कार्ड से अगर नहीं लिंक करवाए हैं तो वो लिंक करवा लीजिए। पिछली दो वीडियोस को लगातार मैंने प्रोवाइड किया है आप लोगों के लिए और इस वीडियो में बार-बार बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये आप ध्यान से समझ लीजिएगा। इन दोनों चीज़ों को आप करवा लेंगे तो हंड्रेड परसेंट आपकी स्कॉलरशिप आ ही जाएगी, ठीक है। तो इस वीडियो का मतलब यही था कि आप लोगों का दिल दुखाना नहीं था कि आपको स्कॉलरशिप नहीं दी जाती। जिन स्टूडेंट्स की जो सच्चाई थी मैंने आपको सामने बता दी, जो गलतियां थी उसे बता दी। कैसी लगी वीडियो, कैसी लगी इन्फॉर्मेशन, ज़रूर कमेंट में पूछ लीजिएगा अगर कोई क्वेश्चंस हो, और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अगर आपके सारे डाउट्स क्लियर हो चुके हैं तो। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye, tata, love you all.